आज हम बात करने वाले हैं Whatsapp Par Lock Kaise Lagaye सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। सबसे पहला तरीका है, आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए और एक ऑप्शन आपको मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, इस पर आप क्लिक करिए। और यहाँ पर अगर आपने अपने फ़ोन में फिंगर लॉक नहीं लगाया है तो फिंगरप्रिंट पे क्लिक करिए। उसके बाद अपने फ़ोन का स्क्रीन लॉक एंटर करिए, ओके करिए। अब यहाँ पर अपना फिंगर लॉक लगाइए तो फिंगरप्रिंट सेंसर पर इस टाइप से यहाँ पर आप लॉक लगाइए, यानी कि अपना फिंगर लॉक अपने फ़ोन में सेव करिए। फिंगर लॉक को सेट करने के बाद नीचे डन के ऑप्शन पे क्लिक करिए। अब आपका फिंगर लॉक सेट हो जाएगा। उसके बाद व्हाट्सअप को ओपन करिए। व्हाट्सअप को ओपन करने के बाद ऊपर तीन डॉट पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे सेटिंग्स पे क्लिक करिए। अकाउंट का एक ऑप्शन आएगा, अकाउंट पे क्लिक करिए। उसके बाद प्राइवेसी का जो ऑप्शन आएगा, प्राइवेसी पे क्लिक करिए। अब सबसे नीचे आ जाइए और एक ऑप्शन आपको मिलेगा फिंगरप्रिंट लॉक, इस पे आप क्लिक करिए। ऊपर एक ऑप्शन आएगा अनलॉक विद फिंगरप्रिंट, तो इसे यहाँ से इस ऑप्शन को चालू करेंगे। इसे ऑन करने के बाद अपने फिंगरप्रिंट सेंसर पर यहाँ पर फिंगर लगाकर कंफर्म करिए। तो जैसे कि हमारा इन डिस्प्ले है, आपका साइड में हो सकता है या फिर बैक साइड हो सकता है। तो इसे कंफर्म करेंगे और कंफर्म करने के बाद इमीडिएटली वाले ऑप्शन को आप सेलेक्ट करिए। अब इसे सेलेक्ट करने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपका व्हाट्सएप पर फिंगर लॉक सेट हो जाएगा कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर इमीडिएटली वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद आप जितनी बार अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को ओपन करेंगे आपको उतनी बार यहाँ पर अपना फिंगर लगाना होगा। तो एक तरीका है इस तरह से लॉक लगाने का। अब अगर ये तरीका काम नहीं करेगा आपके फ़ोन में तो इसके लिए सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके ऐप्स का एक ऑप्शन आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन आएगा ऐप लॉक, इस पे क्लिक करिए। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा तो सेटिंग्स में आने के बाद ऊपर सर्च पे क्लिक करिए और सर्च करिए ऐप लॉक। उसके बाद आपके सर्च में ये ऑप्शन आ जाएगा, ऐप लॉक पे क्लिक करिए। उसके बाद ऐप लॉक पे इस टाइप से क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ऐप लॉक पे क्लिक करने के बाद अगर आपने ऐप लॉक को चालू नहीं किया होगा तो एक नया लॉक सेट करिए और उसके बाद फिर से एंटर करिए अपना लॉक कंफर्म करने के लिए। हमने पहले से ही ऐप लॉक का पासवर्ड बना लिया था, तो हमने जो पासवर्ड बनाया था उसे एंटर करेंगे।
और जब आप ऐप लॉक को सेट कर लेंगे, पासवर्ड वगैरह सेट कर लेंगे, तो ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। अब आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। अब नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको मिलेगा इस टाइप से व्हाट्सअप। तो व्हाट्सअप को यहाँ से चालू करेंगे। अब उसके बाद आप देख सकते हैं आपके Whatsapp Par Lock लग जाएगा। तो इस तरह से आप Whatsapp Par Lock लगा सकते हैं। मैंने आपको दो तरीके बता दिए हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।